नमस्कार, मेरा नाम Gyaneshwar है और आपने देखना शुरू किया है Live Cities. देखिए, इस वीडियो में Live Cities सबसे पहले आपको बता रहा है कि Rajya Sabha के चुनाव में JDU की ओर से कौन भेजे जा रहे हैं, किनके किनके नामों की चर्चा है और रेस में सबसे आगे कौन चल रहे हैं। देखिए, Rajya Sabha की छह सीटों के लिए बिहार से चुनाव होना है और JDU को एक सीट का नुकसान हो रहा है। 2018 में दो Rajya Sabha सदस्य बने थे JDU से, लेकिन इस बार विधायकों की संख्या जो कम हुई है उसके कारण एक ही Rajya Sabha के सदस्य बनेंगे। देखिए, दो लोग रिटायर हो रहे हैं, वशिष्ठ नारायण सिंह और अनिल हेगड़े, लेकिन जाना एक ही को है। अनिल हेगड़े बीच में Rajya Sabha गए थे क्योंकि यह सीट मूल रूप से महेंद्र प्रसाद किंग महेंद्र की थी, जिनकी असामयिक मौत हुई और फिर उपचुनाव हुआ जिसमें अनिल हेगड़े को भेजा गया था। तो देखिए, अब जो स्थितियां बन रही हैं, परिस्थितियां बन रही है और जिन नामों की चर्चा हो रही है, तीन नाम सबसे आगे चल रहे हैं। इन्हीं तीन में से एक कोई Rajya Sabha जाएगा, यह बात तय मानिए। सबसे पहला नाम Sanjay Jha का है, जो अभी बिहार विधान परिषद के सदस्य हैं, कि उन्हें Rajya Sabha भेजा जा सकता है। इस नाम पर मुहर लग सकती है। इस बात की जानकारी आपको हम सबसे पहले दे रहे हैं। Sanjay Jha इतने महत्वपूर्ण क्यों हैं और Sanjay Jha ही Rajya Sabha क्यों भेजे जा सकते हैं, इस बात को भी समझना है। देखिए, Sanjay Jha वो कड़ी हैं, वो सेतु हैं जो नीतीश कुमार को फिर से बीजेपी में लेकर गए। और आपको याद होगा कि 28 जनवरी को जब बिहार में सत्ता का परिवर्तन हो रहा था तो नीतीश कुमार का दूत बनकर बीजेपी के कार्यालय में Sanjay Jha ही पहुंचे थे और भाजपा विधायक दल का समर्थन लेकर Sanjay Jha ही वापस आए थे, जिसे राजभवन में सौंपा गया था और इसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एनडीए के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली थी। अब देखिए, Sanjay Jha को भेजे जाने से क्या फायदा होगा, इस बात को भी समझिए। Sanjay Jha को भेजने से बिहार विधान परिषद में एक रिक्ति। दूसरी बात, Sanjay Jha के बारे में यह चर्चा थी कि वो दरभंगा लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे। तो देखिए, दरभंगा लोकसभा क्षेत्र से चुनाव Sanjay Jha को लड़ाने में क्या-क्या परेशानी आती। पहली परेशानी आती कि JDU को यह सीट बीजेपी से लेनी होती, यह काम आसान नहीं था।
और ऐसी सूरत में यदि JDU इस बात पर अड़ती तो तनातनी होती। फिर उधर गोपाल जी ठाकुर जो दरभंगा से बीजेपी के सांसद हैं, वे टिकट से वंचित हो जाते। तो अब देखिए, Sanjay Jha यदि Rajya Sabha पहुंच जाते हैं तो यह परेशानी खत्म हो जाएगी। Sanjay Jha Rajya Sabha में होंगे और गोपाल जी ठाकुर यदि भाजपा के नेतृत्व ने कोई परिवर्तन का फैसला नहीं किया तो वे फिर से दरभंगा में सांसद का चुनाव लड़ेंगे। तो यह स्थिति बनती है। फिर देखिए, बिहार कैबिनेट में भी एक और रिक्ति आएगी JDU के खाते से, किसी दूसरे ब्राह्मण को या किसी दूसरे वर्ग को ये रिप्रेजेंटेटिव बना सकते हैं। तो ये सारी स्थिति और परिस्थिति। और Sanjay Jha, देखिए, दिल्ली में JDU के लिए, नीतीश कुमार के लिए ज्यादा बेहतर फील्डिंग कर सकते हैं, यह बात तय है। एक और समझने की बात है कि यदि Sanjay Jha Rajya Sabha चले जाते हैं तो इस बात की संभावना तो है ही कि लोकसभा के चुनाव में JDU अपने खाते से एक ब्राह्मण को चुनाव लड़ाना चाहती है। देवेश चंद्र ठाकुर का नाम पहले से चल रहा है सीतामढ़ी लोकसभा क्षेत्र के लिए। वे तैयारी कर रहे हैं, ऐलान कर चुके हैं कि हम तो लड़ेंगे ही लड़ेंगे। उन्होंने यह बात भी कही कि देखिए, यदि मैं महागठबंधन का उम्मीदवार होता, जब नीतीश कुमार महागठबंधन में थे तो मैं दो लाख मतों से चुनाव जीतता, अब तो पांच लाख मतों से चुनाव जीतेंगे। हाँ, अंदरूनी संघर्ष है सीतामढ़ी में, लेकिन देवेश चंद्र ठाकुर का रास्ता भी निष्कंटक होता दिख रहा है। Sanjay Jha Rajya Sabha चले जाते हैं तो। अब देखिए, जिस दूसरे नाम की चर्चा चल रही है, जब तक मुहर नहीं लग जाती है इसलिए कई नामों की चर्चा करनी होगी। दूसरा नाम है केसी त्यागी का। केसी त्यागी का वजन इन दिनों बढ़ा हुआ है। जब JDU की नई कमेटी बनी, राष्ट्रीय कमेटी बनी, तो नीतीश कुमार ने उन्हें अपना राजनीतिक सलाहकार और साथ में पार्टी का मुख्य प्रवक्ता बनाया, राष्ट्रीय मुख्य प्रवक्ता। वे इन दिनों बहुत मुखर भी हैं और Rajya Sabha के लिए उनकी दावेदारी बहुत दिनों से है, बहुत वर्षों से है। जब भी कोई सीट खाली होती है या चुनाव होता है तो केसी त्यागी के नाम की चर्चा हो ही जाती है। तो केसी त्यागी के नाम की चर्चा भी, और इन दिनों वे बहुत मुखर भी हैं और बहुत ही मजबूती से नीतीश कुमार का पक्ष रख रहे हैं कि क्यों वे बीजेपी के साथ गए, फिर से क्यों गए। तो केसी त्यागी के नाम की चर्चा भी है और इसे अभी आप सीधे से खारिज नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर से कह रहे हैं कि रेस में सबसे आगे Sanjay Jha का नाम चल रहा है। अब देखिए, तीसरा नाम वशिष्ठ नारायण सिंह, जिनका कार्यकाल खत्म हो रहा है। नीतीश कुमार बहुत ही इज्जत देते हैं, बहुत ही सम्मान देते हैं, बहुत ही पुराना रिश्ता है, लेकिन स्वास्थ्य जनित जो समस्याएं हैं, उम्र हो गई है, हेल्थ इश्यूज हैं, इस कारण लगता है कि वशिष्ठ नारायण सिंह को इस बार विराम दिया जाएगा ससम्मान। लेकिन विराम देने का अर्थ यह नहीं है कि उनका सम्मान घट जाएगा। नीतीश कुमार निश्चित तौर पर उन्हें कोई ऐसा स्थान प्रदान करेंगे, कोई ऐसा सम्मान प्रदान करेंगे जिसके कारण वे अपने आप को गौरवान्वित महसूस करेंगे। तो वशिष्ठ नारायण सिंह देखिए, और यदि हम चर्चा कर ले Rajya Sabha के चुनाव की ही, तो महागठबंधन में जो छठी सीट है, देखिए मेरा यह मानना है कि बिहार में चुनाव नहीं होंगे, वोटिंग नहीं होगी, सब लोग इतने ही उम्मीदवार आएंगे, छह उम्मीदवार आएंगे और छह सभी के सभी निर्विरोध चुने जाएंगे। तो कांग्रेस के अखिलेश प्रसाद सिंह फिर से Rajya Sabha जा सकते हैं, इस बात की संभावना बढ़ गई है। बीच में यह बात चल रही थी कि माले के दीपांकर भट्टाचार्य वे भी जाना चाहते हैं, हालांकि अब तक माले की ओर से Rajya Sabha जाने की परंपरा नहीं रही है, लेकिन अब बदली हुई परिस्थितियों में अखिलेश प्रसाद सिंह फिर से Rajya Sabha जा रहे हैं, ऐसा प्रतीत होता है। मल्लिकार्जुन खड़गे को अखिलेश प्रसाद सिंह के नाम पर मुहर लगानी है। पिछले दिनों अखिलेश प्रसाद सिंह ने लालू यादव से मुलाकात भी की थी। लालू यादव से उनके रिश्ते बहुत पुराने हैं, अच्छे हैं, और इसमें भी कोई सच शक नहीं है कि अखिलेश प्रसाद सिंह ने बिहार कांग्रेस में जान फूंकने की कोशिश की है, लगातार लगे रहते हैं, तो अखिलेश प्रसाद सिंह भी। अब देखिए महागठबंधन में आरजेडी की ओर से और कौन-कौन उम्मीदवार होंगे, तो देखिए मनोज झा का फिर से Rajya Sabha जाना यह भी तय मानिए। अब जो दूसरी सीट है राजद के खाते की, अशफाक करीम की सीट, इस पर लालू यादव और तेजस्वी यादव क्या फैसला लेते हैं यह वक्त बताएगा, क्योंकि अशफाक करीम कटिहार से चुनाव भी लड़ना चाहते हैं पार्लियामेंट का, लेकिन यदि अखिलेश प्रसाद सिंह Rajya Sabha जा रहे हैं तो तारिक अनवर Lok Sabha चुनाव लड़ना चाहेंगे कटिहार से, और कटिहार से वे बहुत मजबूती से Lok Sabha चुनाव लड़ते रहे हैं। ऐसे में देखना यह होगा कि अशफाक करीम जो सब कुछ है, जिनके पास सब कुछ है, और जब वे 2018 में भी Rajya Sabha गए थे तो कई सारी चर्चाएं हुई थी कि इनके पास क्या-क्या, और आपको पता होगा माल जाल से भी बहुत संपन्न है, तो अशफाक करीम या फिर और कोई, यह देखने की बात होगी। अब देखिए बिहार, बिहार मंत्रिपरिषद की हम बात करें, विस्तार की बात करें, तो यह तारीख बसंत पंचमी के करीब करीब जाती हुई दिख रही है, क्योंकि बीजेपी की ओर से अभी कोई लिस्ट फाइनल नहीं की गई है। तो बसंत पंचमी के आसपास इसका मतलब यह है कि पहले बिहार विधानसभा में बहुमत सिद्ध किया जाएगा। JDU की लिस्ट करीब करीब तय है, कई नए नामों पर विचार भी चल रहा है और उन्हें कहां एडजस्ट किया जाए। देखिए मैं तीन नाम लेता हूं, इनके बारे में भी नेतृत्व गंभीरता से सोच रहा है। बीमा भारती, क्या इनका समायोजन हो सकता है? विचार शुरू हो गया है। फिर परबत्ता खगड़िया के विधायक डॉक्टर संजीव सिंह जाति से भूमिहार हैं, मुखर हैं, तो इनके बारे में भी पार्टी के भीतर बात चल रही है। क्या होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता। अब देखिए कुशवाहा, हमने कल भी कहा था कि कुशवाहा को देने में थोड़े कंजूस हो जाते हैं नीतीश कुमार। तो तारापुर में आपको याद होगा कि जब उपचुनाव हुआ था तो वहां से JDU के प्रत्याशी राजीव जीते थे, उनके बारे में भी विचार मंथन चल रहा है। तो इन सब खबरों पर हमारी नजर बनी रहेगी, live cities की नजर बनी ही रहती है। और Rajya Sabha में कौन-कौन जाएगा, बीजेपी की ओर से कौन जाएगा, यह पर्चा इसलिए आउट नहीं हो रहा है क्योंकि राज्य नेतृत्व फैसला नहीं करता है। सम्राट चौधरी दिल्ली गए हुए हैं, वहां वे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात करने वाले हैं। अमित शाह से जब मुलाकात होगी तो बिहार मंत्रिपरिषद पर बिहार में सरकार कैसे चलेगी, क्या सब फैसले लिए जा सकते हैं, इन पर भी चर्चा होगी। और साथ में Rajya Sabha के उम्मीदवार कौन बनाए जाएंगे। देखिए बीजेपी को दो सीटें मिल रही हैं, सुशील कुमार मोदी रिटायर हो रहे हैं, सुशील कुमार मोदी का सामंजन क्या होता है। इसके अलावा भाजपा के भीतर बिहार प्रदेश भाजपा के नए अध्यक्ष के नाम पर भी चर्चा होनी है, क्योंकि एक व्यक्ति एक पद का सिद्धांत भाजपा के भीतर है। सम्राट चौधरी अभी बिहार प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष भी हैं और डिप्टी सीएम भी बन चुके हैं। तो इस स्थिति में संभव यह है कि उन्हें बिहार भाजपा का अध्यक्ष पद छोड़ना पड़े। तो जो नाम चल रहे हैं उनमें जनक राम का नाम है। जनक राम आपको पता है कभी गोपालगंज से सांसद हुआ करते थे। इसके अलावा संजीव चौरसिया का नाम है, पटना के ही हैं, संगठन के आदमी हैं। तारकिशोर प्रसाद का नाम है, मिथिलेश तिवारी का नाम है। तो ये सारे नाम चल रहे हैं। बिहार विधानसभा के अध्यक्ष पर भी फैसला होगा, रेणु देवी या नंदकिशोर यादव या कोई और तीसरा चेहरा। तो आपको सबसे पहले live cities बताएगा। आप देखते रहिए live cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल live cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा। और यदि इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।